एक गांव में एक गरीब किसान रहता था। किसान का नाम रामू था। रामू अपनी पत्नी के साथ एक झोपड़ी में रहता था। घर में एक पैसे नहीं है। जो पैसे थे उनसे घर का राशन ले आई। इस बार धान लगाने के लिए पैसे नहीं हैं।
तुम चिंता मत करो, मैं कुछ न कुछ इंतजाम कर लूँगा।
आप एक काम क्यों नहीं करते हैं, गांव के सेठ के पास जाकर देखिए, वो ज़रूर पैसों का इंतज़ाम कर देंगे।
हाँ, तुम सही कह रही हो, मैं सेठ के पास जाकर देखता हूँ, शायद कुछ पैसों का इंतजाम हो जाए।
इतना बोलकर रामू गांव के सेठ के पास जाने लगता है। रामू सेठ को अपनी सारी बात बताता है।
अगर आप मुझे उधार में कुछ पैसे दे देते तो बहुत मेहरबानी हो जाती। फसल बेचकर मैं आपके सारे पैसे वापस लौटा देता। मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा, लेकिन एक शर्त पर। फसल लगाना बहुत ज़रूरी है, मेरे हाथ में एक पैसा नहीं है। इस परिस्थिति में मुझे आपकी सारी शर्तें मंजूर है। तो ठीक है, मेरी शर्त ये है कि मैं जितना पैसे तुम्हें दे रहा हूँ, तुम्हारी फसल बिकने के बाद मुझे वो पैसे डबल चाहिए। लेकिन सेठ, ये तो बहुत ज़्यादा है। रामू, मैंने तुम्हें अपनी शर्त बता दी, अब ये तुम्हारी मर्जी है कि तुम्हें पैसे लेने हैं या नहीं लेने हैं। अगर पैसे लेने हैं तो तुम ले लो और नहीं लेने हैं तो तुम वापस जा सकते हो। ठीक है, मुझे आपकी शर्त मंजूर है।
रामू पैसे लेकर बाजार जाता है और एक दुकान से बीज खरीदता है और वहां से अपने घर वापस जाता है।
सीमा, ओ सीमा।
आप बीज खरीद कर ले आए।
हाँ रानी, मैं बीज खरीद कर ले आया हूँ। सेठ ने शर्त पर पैसे दिए हैं। अगर मैंने सही समय पर पैसे नहीं वापस किए तो अच्छा नहीं होगा। इस बार अच्छी फसल नहीं हुई तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे।
आप चिंता मत कीजिए, इस बार हमारी फसल अच्छी ही होगी, भरोसा रखिए। रामू अपने खेत में फसल लगा तो देता है, लेकिन बारिश नहीं होने के कारण सारे खेत सूख जाते हैं और सारी फसल बर्बाद हो जाती है। ये देखकर रामू और उसकी पत्नी रोने लगती है।
सीमा, ये क्या हो गया? सारे फसल नष्ट हो गए। अब मैं सेठ के पैसे कैसे वापस करूँगा? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि अब मैं क्या करूँ।
आप परेशान मत होइए, इस बार बारिश नहीं हुई है, ये बात सेठ को भी पता है। वो हमारी मजबूरी को समझेंगे। आप एक बार उनसे बात कर कर देखिए।
सीमा, वो सब तो ठीक है, लेकिन हमारे पास जो पैसे थे वो फसल लगाने में ख़त्म हो गए और फसल अच्छी भी नहीं हुई। अब हम फसल लगाने के लिए पैसे कहाँ से लाएंगे? अब हम क्या करेंगे सीमा?
आप चिंता मत कीजिए, आप एक बार फिर सेठ से बात कर कर देखिए, हो सके वो हमें कुछ और पैसे दे दे। अपनी पत्नी की बात मानकर रामू सेठ के पास एक बार फिर जाता है और फसल नष्ट हो जाने की सारी बात सेठ को बताता है।
रामू, वो सब तो ठीक है, ये सब कुछ तो मैं जानता हूँ, लेकिन अगर तुम्हें दोबारा पैसे चाहिए तो उसके लिए तुम्हें अपना घर गिरवी रखना पड़ेगा। अगर तुम्हें ये शर्त मंजूर है तो तुम हाँ बोल सकते हो, नहीं तो तुम यहाँ से जा सकते हो। मैं जो भी कहता हूँ साफ शब्दों में कहता हूँ। ठीक है, आपकी शर्त मुझे मंजूर है।
रामू सेठ से पैसे लेकर बाजार जाता है और बीज खरीदकर अपने घर वापस आता है।
सीमा, कहाँ हो? यहाँ जल्दी आओ।
क्या हुआ? आप बीज खरीद कर ले आए, लेकिन आप इतनी चिंता में क्यों हैं?
सीमा, सेठ पैसे देने को राजी नहीं हो रहा था। मुझे अपने इस घर को गिरवी रखना पड़ा, तब जाकर सेठ ने मुझे पैसे दिए हैं।
आप चिंता मत कीजिए, जल्दी ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस बार जब किसान फसल लगाता है तो बहुत तेज बारिश होती है, जिससे किसान के खेत में पूरा पानी भर जाता है और सारा फसल नष्ट हो जाता है। रामू अपनी पत्नी को सारी बात बताता है। दोनों बहुत रोने लगते हैं।
अब हमारे पास कुछ भी नहीं बचा, मैं तो लुट गया, बर्बाद हो गया, अब तो ये घर भी नहीं रहेगा।
अब हम क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, क्या खाएंगे? हमारी दो दो बार फसल बर्बाद हो गई है। रामू अपने खेत में दोबारा जाता है, जहां उसके सारी फसल नष्ट हो जाते हैं। तभी रामू की नज़र उसके खेत में पड़ी एक मछली पर पड़ती है। रामू उस मछली के पास आता है।
अरे, ये तो कितनी सुंदर मछली है। मैं तो अपने फसल को बचा नहीं पाया, लेकिन इस मछली को ज़रूर बचाऊंगा।
रामू उस मछली को लेकर एक तालाब के पास जाता है और वहां उस मछली को छोड़ देता है। तभी वो मछली रामू से कहती है, तुम्हारा धन्यवाद रामू, तुमने मेरी जान बचाई है, तुमने मुझे जीवन दान दिया है। तभी उस मछली का आकार बड़ा हो जाता है। रामू ये देखकर हैरान हो जाता है।
अरे ये कैसे हो सकता है? ये मछली इतनी जल्दी बड़ी कैसे हो सकती है?
मैं एक जादुई मछली हूँ। जब मैं कम पानी में होती हूँ तो मैं छोटी बन जाती हूँ और जब मैं तालाब में होती हूँ तो मैं बड़ी बन जाती हूँ। तुमने मेरी जान बचाई है, मैं तुम्हारी इच्छा पूरी कर सकती हूँ। बताओ तुम्हें क्या परेशानी है और तुम मुझसे क्या चाहते हो?
मेरी कोई इच्छा नहीं है जादुई मछली, मैंने तुम्हारी जान बचाई क्योंकि ये मेरा फर्ज था।
तुम एक ईमानदार और दयालु इंसान हो। जब तक तुम अपनी इच्छा नहीं बताओगे मैं यहाँ से नहीं जा पाऊंगी, इसलिए तुम्हें अपनी इच्छा मुझे बतानी होगी ताकि मैं तुम्हारे कष्ट दूर कर सकूं। अगर तुम चाहते हो कि मैं यहाँ से चली जाऊं तो जल्दी से अपनी इच्छा मुझे बताओ।
मेरे पास पैसे नहीं थे, मैंने कर्ज लेकर फसल लगाया, लेकिन बारिश नहीं होने के कारण सारी फसल नष्ट हो गई। और फिर जब मैं दूसरी बार कर्ज लेकर फसल लगाया तो इतनी तेज बारिश हुई कि सारे फसल नष्ट हो गए। अब मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं बर्बाद हो गया हूँ।
रामू, मुझे तुम्हारे सारे कष्ट के बारे में पता था, मैं तो बस तुमसे जानना चाहती थी। अब तुम्हारे सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। ये लो, ये एक सोने का सिक्का है जिससे तुम्हारे सारे कर्ज खत्म हो जाएंगे। और ये लो, ये एक जादुई बीज है, इससे तुम्हारी फसल कभी नष्ट नहीं होंगे और तुम जितनी बार फसल काटोगे उतनी बार वहाँ दोबारा फसल आ जाएंगे।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद जादुई मछली।
रामू अपने सारे कर्ज से मुक्त हो जाता है और उसके फसल अच्छे से बड़े हो जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले।